आप सबका स्वागत दे साइंस के लिए क्लासिस पर और आज हम क्लास 9 का जो टेस्ट होगा इम्यू का 2021 के नहीं उसके नहीं लेक्चर 4 लेकर आए हैं तो बहुत सारे बच्चों ने डिमांड की ठीक एसरा लेक्चर नहीं आ रहे हैं अब उसे आपको लेक्चर मिलींगे और लेक्चर 4 हम शायंस का लेकर आए हैं इसमें हम जो डिसकॉस करेंगे वो चेप्टर 2 को डिसकॉस करेंगे lonion楣adasmy 4 friends and 4 जो चेप्टर है किलास 9, किलास 8 का वो चेप्टर आज हम इसमें एक पार्ट Sabbath करेंगे इसके भी लगबग चार पार्ट होंगे चैप्टर्स के तो इचोटे चोटे लेक्चर्स में हमने डिवाइट किया है तो friends इसको पहले लेक्चर को आज स्टार्ट करते हैं ठीक है और पहले लेक्चर में जो हमने टॉपिक चुने हैं उन टापिक पे आज हम बात करेंगे कि माइक्रोनोजिम क्या होते हैं इसके अलावा तो friends अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो please कुछ लाइक और शेयर जरूर करिए और जो अगर नए वीवर्स हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं तो वो इसे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताके आने वाली हर वीडियो अपडेट उन्हें मिलती रहे ठीक है तो शुरू करते हैं आज की वीडियो अपडेट और फिर से आपका बहुत सारों का प्रिशन था के अम्यू के टेस्ट कब होंगे तो इसके निए मैं एक अलग से सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ ठीक है और फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूँ अम्यू के जो टेस्ट है वो जून लास्ट और जुलाई फस्ट वीक में होंगे तो जुले रही है चैनल के साथ और भी किसी अपडेट के निए CVSC Board, JMI, AMU और PHU या फिर नीट और JEE के निए भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कीजिए तो वीडियो शुरू करते हैं आज की इसके बाद हम बात करेंगे Micro-Orgasms Friend and Four Micro-Orgasm हमारे दोस्त और दुश्मन Friends कहते हैं दोस्तों को और Four कहते हैं दुश्मन को आप सब देखते होंगे कि बहुत सारे आपने Living Organism हमारे आस पास रहते हैं लेकिन कुछ ऐसे भी Living Organism है जिनको हम देख नहीं सकते अपनी नंगी आँखों से जब तक उस पे कोई Spectacles या फिर कोई Microscope वगयरा ना लगा हो तब तक हम उन्हें देख नहीं सकते तो उन सब का जो उनका जो सब को कहते हैं उनी सब को कहते हैं Micro-Orgasm या फिर Microbe Shot में ठीक है जैसे आपने देखा होगा कि Rainy Season में जो होती है Bread Spoilt हो जाती है और Surface पर जो है Grayish White Paches आ जाते है यह Paches अगर आप Magnifying Glass से देखेंगे तो आपको Black Rounded Structure दिखाई देंगे और यह Structure कहां से आती है तो यह Structure असलियत में जो है बच्चे यह Structures जो होती है वो Fungi होती है क्या होती है Structure? Fungi होती है जिससे जो है क्या होता है कि उस पर जो है Bread पर जो है यह Flash उसकी जो है Round Color से Flash आ जाती है तो Micronosgism में एक Activity है तो Activity तो हमें यहां नहीं समझे नी क्योंकि हमें जो Activity से नहीं मतलब है तो यह Observation अगर आप देखेंगे Waters में, Soils में तो आपको Tinny Organism मिलेंगे जो Category में Microps की नहीं आते है लेकिन यह Microps आपको इतने छोटे होते हैं कि आपको उनको देख नहीं सकते ठीक है? आप बिना Unaided Eye Unaided Eye से मतलब है कि आप जब तक आग पर कोई Spectacle या फिर कोई Microscope या अच्छी Level का Magnifying Glass नहीं है तब तक आप उसे देख नहीं सकते तो Some of These जो इसमें से कुछ ऐसी चीज़े है ऐसे Fungus है जो Braid पर होता है आप इसे Magnifying Glass से देख सकते हैं और आप जो है Microscope से भी इसको देख सकते हैं ऐसा Micronism और Microps कहलाते हैं Micronism को आप चार ग्रूप में बच्चा बाढ़ सकते हैं और ये चार ग्रूप है Bacteria, Fungi, Protojoa और Algae कुछ थोड़ी सी मैं डीटेल इसमें एड़ कर रहा हूँ आपके लिए देखिए Bacteria की जो Discovery थी उन की थी Anti-1 Luvenhawk ने AV Luvenhawk नाम था उनका ठीक है और Fungi जो है Fungi Goldfuss वगेरा और Protojoa भी जो है Goldfuss नहीं दिया था और Algae जो है हमारे Skinny India के भी एक scientist थे Professor Kashyap जिनको Professor of Algae भी कहा जाता है तो ये सब जो है थोड़ी सी additional थी उसके बाद Virus सबसे पहले उन्होंने दखा आए इसमे Virus भी Microscopic होते हैं बट ये Different है Other Microsum से क्योंकि ये सिर्फ जो है इनसान की Cell में या Host Cell में Host से मतलब है जिसको ये Infect करना चारहा है चाहो वो Even Animal हो Even Plant हो Even Human हो तो अगर उसकी Host में जाकर ही क्या होते ही जिन्दा होते हैं इसकी वज़ा से इनको हम थोड़ा सा अलग रखते हैं तो इन में से कुछ वाइरस हैं जो हमारी बिमारिये पहलाते हैं यहां से भी कुशन पूछा है कई बार इम्यून है तो Influenza के नहीं है Cold के नहीं है और कफ के नहीं है जो वाइरस के तरह ये Serious disease भी करते हैं वो लियो चिकिन पॉक्स और ये सब और आजकल जो AIDS से वो भी जो है एक वाइरस ही डिसीज है HIV नाम का एक वाइरस होता है इससे ही हो जाती है नीचे अगर आप आ जाएंगे तो डिसीजल लाइक, डिसेंट्री, मलेरिया डिसेंट्री में जो है टाइफाइड और टूबर किलॉसिस ये बैक्टिरियल डिसीज है इनके बारे में आपने छटे और साथमे किलास में भी पड़ा होगा ये आपको ये बता रहे हैं ठीके, ठीके, कुछ चितर देख लेते हैं थोड़ा सा समझ लेते हैं ठीके, ये आपको जो फिकर दिख रहे हैं ये बैक्टिरिया है और ये भी बैक्टिरिया है थोड़ा सा ध्यान से देख लेजिए मैं और अभी इसको इंक्रीस को बड़ा कर रहा हूँ ठीके, ये बैक्टिरियाज है उसके नीचे आ जाएंगे ये अभी मैं दिखा रहा हूं आपको इस्क्रीन पर आ जाएगा, ये है ये आपको जो है भी एलगी है और ये भी एलगी है ठीक, और इसके बाद ये आपको प्रोटो जोवा दिखाए है प्रोटो जोवा का मतलब अमीबा है इसमें थोड़ा सा अडिशनल याद रखिए अमीबा इस डिसकवर्ड बाई रसल वॉन रोजन होफ नाम के एक साइंटिस्ट थे इन्होंने इसको खोजा था रसल वॉन लॉसन होफ ठीक है ये साइंटिस्ट है इसके याद रखिएगा इसके ठीक है रसल वॉन रोजन होफ नाम के एक साइंटिस्ट थे इन्होंने इसे खोजा और अमीबा नाम इसका एक ग्रीक के देफता था है अमीवियस प्रोटियस थे उनके नाम पर इसका नाम अमीबा रखा उन्होंने ठीक है उसके बाद नीचे आप आ जाईए तो फंगी के टाइप आपको दिखाये गए है ब्रेड मोल्ड है पैनिसीलियम और एसपरजीलियम पैनिसीलियम नोटेटम की डिसकावरी के निये ही जो है अलेक्जेंडर फ्लैमिंग ने नॉबिल जीता ठीक है और इसके साथ साथ उन्होंने जो है यह फोटो है यह फोटो बैक्टीरियो फेजेस का है बैक्टीरियो फेज कहते है इसको बैक्टीरियो फेजेस कहते है इसको ठीक है इन्हें यह क्या होते हैं बैक्टीरियो फेजेस वो किड़े होते हैं जो वो वायरस होते हैं जो bacteria को क्या गड़ते है bacteria को infect करते है तो that are called bacteria phages यह हमारे लिए बड़े फाइदे मंद भी होते है क्योंकि बहुत सारी जो हम biotechnology है वो इनके थिरो कराते हैं तो याद रखिएगा कि bacteria phages हमारे लिए लाबधायक है ठीक है उसके बाद हम इदर आ जाएंगे topic पे अपने where do microorganism live microorganism कहां रहते हैं सबसे पहले हमारे पास सवाल आता है कि microorganism रहते कहां होंगे तो microorganism के जो places हैं वो बहुत सारे हैं जिसे single cell bacteria है कुछ algae है, कुछ protozoa है, कुछ multicellular है और कुछ algae है और कुछ fungi है तो ये सारे environment में रहते है ice cold से लेके climate hot spring पे जिस spring में इंसान की हड़ी भी नहीं मिलेंगी उस spring में उस जरने में भी bacteria और algae जिन्दा रह सकते हैं desert में रहते हैं marshy lands में रहते हैं और ये animals की body और human की body मर भी मिलते हैं तो जितने भी macrosgum हैं वो grow करते हैं दूसरी चीज़ों पर भी पैदा होते हैं और ये freely रहते हैं और freely भी रह सकते हैं अब बात करते हैं macrosgum और हम macrosgum और हम में क्या relationship है तो macrosgum जो है एक important role play करते है मारे जिन्दगी में वो हमारे लिए कुछ beneficial भी है और कुछ harmful भी है जो disease को देते हैं जो हमारे लिए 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 करते हैं तो हम थोड़ा सा इसी को पढ़ेंगे ज्यादा detail में अभी नहीं जाएंगे हम सिर्फ इसको थोड़ा सा पढ़ेंगे जैसे अगर हमारे पास बात करीज़ सबसे पहले दही हम सब खाते हैं शौक से क्या आपको पता है दही जबाने का काम lactobacillus नामक bacteria करता है जिससे दही जम जाते हैं यदि आप दही को आप अपने microscope से देखेंगे तो आपको लगेगा कि उसमें और पिकल्स खाते हैं यदि आप इडिली खाते हैं इडिली और भातारस खाते हैं यदि भी सब बैक्टिरिया की मदस समभव और इसकी मदस समभव इसनी संक्या बढा लेती इस्ट रिप्रड्यूस होती है रेपिडिली और प्रड्यूस करती है कार्बन डैकसाइड को डूरिंग रेस्पिरेशन जिससे क्या होता है कि बबल्स निकलते हैं और ये बफल जो है डफ बनाती है खमीर बनाती है आप नौर्मल हशा में खमीर करते हैं और इसका वॉलियूम बढ़ा देती है तो इस बेसिस पर जो यूज है इस्ट का वो बेकिंग इंडस्टी में किया जाता है ब्रेट्स बनाने के निये और पेस्टीज और केकग बनाने के निये तो यहां से भी कुशन कई बार बन चुका है तो इसको भी याद रखिएगा कि इसका इस्तिमाल क्या हो सकता है कुछ commercial यूज भी पगड़ लेंगे माइक्रोजिम का सबसे पहला commercial यूज है माइक्रोजिम का ठीक है ये थोड़ा सा समझनी है हमें माइक्रोजिम को यूस्ट किया जाता है large scale production of alcohol सबसे पहले याद रखिएगा शराब बनाने के नहीं इसका इस्तिमाल होता है wine, acity, quesity यानि सिर्का बनाने के नहीं east का इस्तिमाल commercial production of alcohol wine के नहीं किया जाता है इस purpose के नहीं east को जो है natural sugar में ground किया जाता है और फिर या फिर जो है इस तरह के दाने लिये जाते है barley लिया जाती है wheat ली जाती है rice ली जाती है या फिर crush fruit के juices लिये जाते हैं तो इस तरीके से जो है हमारे लिए ये beneficial होते हैं एक chapter का पूरा whole division मारते हैं ठीक है क्योंकि आज की lecture में इतना ही है माइक्रोजिम क्या होते हैं जिने आप जो है नंगी आँखों से नहीं देख सकते that are माइक्रोजिम माइक्रोजिम कहां क्या क्या होती है क्या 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 कैटेगरी होती है उनकी चार कैटेगरी है bacteria, fungi, protozoa और algae viruses को भी उसी में count कर सकते हैं लेकि इसनिए नहीं count करते हैं क्योंकि ये बाहर living नहीं होता किसी भी host cell में ही जाके living बनता है तो इसनिए हम इसको अलग से count करते हैं ठीक है तो viruses जो है microscopic तो हैं बट ये थोड़ा सा अलग सी रखते हैं life के अंदर changes रखते हैं ये इनको हम अलग count करेते हैं ठीक है virus से भी बहुत सारे disease होती है common cold हो जाती है influenza हो जाती है कफ हो जाता है ये सब viruses की disease है और बहुत खतरनाग disease polio chicken box और AIDS भी इसी से होती है अगर हम proto-journ की बात करें तो dysentry और malaria ऐसी से होती है अगर हम bacteria की बात करें तो tuberculosis टाइफाइड इसी से होती है ठीक है इस वीडियो के last में हम ये भी बताएंगे यानि third lecture में इसके third जो part होगा इस वीडियो का तो उसमें हम ये ही बताएंगे कि ये आपके दो चितर जो है bacteria के शो करते हैं ये algae को शो करते है इदर वाले ये दोनों और ये दर के दो जो है ये आपके amoeba को शो करते हैं ये सारे फंगी हैं पैनिसी लिनियम की डिसकवरी अलेक्जंडर फ्लैमिंग ने करी थी और वॉक्टमैन ने इसको जो है बनाया था इन दोनों को इसके नहीं नाम मिला नॉबिल का प्रुसकार मिला ये बैक्टिरियो फेजिस है बैक्टिरियो फेजिस क्या होते हैं बैक्टिरियो फेजिस जो होते हैं ऐसे वाइरस होते हैं जो बैक्टिरिया को इंफेक्ट कर देते हैं ठीक है उनको bacteriophages कहते हैं ठीक है यहां पर फाइदा दिख्या हुआ है इनका ठीक है तो यह soil fertility वगेरा को बढ़ाते हैं लेकिन माइक्रोजिम रहते कहा है सबसे पहले हम यह topic है तो माइक्रोजिम कहीं भी रह सकते हैं ऐसी range में भी रह सकते हैं पर हमारा रहना बहुत मुश्किल है यह उस range में भी रह सकते हैं और अराम से अपनी जिन्दगी को काट सकते हैं माइक्रोजिम का हम से क्या है तो हम जतने दई खा रहे हैं हम जतनी चीज़े आजकल खाते हैं यह सब इसके निए जरूरी है और जतनी भी चीज़े हम लगबग ले रहे हैं उसमें सम्में बेक्टिरिया का कही ना कहीं रोल है जो अदाइ हम खा रहे हैं उसमें भी लैक्टोबेसिलस का बहुत बड़ा लोल है और इसमें जो है मैनी फूट आइटम्स बगेरा सूजी रवाव जो हम बना रहे हैं ये भी सब जो है हमारे बैक्टिरिया या चोटे-चोटे माइक्रोजिम से ही पॉसिबिल हो पाया है तो मैं समझता हूँ आज का जो पार्ट है वीडियो का वो कम्प्लीट हो गया है और ये लेक्चर 4 जो था क्लास 9 का जो है कम्प्लीट हो गया है और नेक्स्ट लेक्चर जो अगली वीडियो में आपको मिलेगा तो जो है इस वीडियो को जाज़ाद शेयर और सब्सक्राइब किजिए थेंक्यू वेरी मच्च तो वाच दफुल वीडियो